हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं माइक्रोसॉफ्ट के ऑफिशियल वेबसाइट से Windows eleven media U S B bootable pen drive को कैसे बना सकते हैं और H P ProBook four forty G four model number के Windows eleven compatible laptop में कैसे आसानी के साथ इंस्टॉल कर सकते हैं। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना है, हमारे पास मिनिमम एट जी बी या उससे ज़्यादा का पेन ड्राइव होना ज़रूरी है। जिस तरह से आप इस वीडियो में देख रहे हैं, मैंने पेन ड्राइव को कनेक्ट कर रखा है लैपटॉप में और पेन ड्राइव बिल्कुल भी ब्लैंक होनी चाहिए, उसमें कोई भी डेटा नहीं होना चाहिए, नहीं तो एक बार वो फॉर्मेट हो गया तो आपका डेटा मिलना मुश्किल हो जाएगा। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, पेन ड्राइव को किसी भी एक वर्किंग यू एस बी पोर्ट में कनेक्ट कर लेना है। जिस तरह से आप इस वीडियो में देख रहे हैं, मैंने कनेक्ट कर रखा है। पेन ड्राइव के अंदर कोई भी डेटा नहीं है। सिंपल अब मुझे क्या करना है, गूगल क्रोम या कोई भी पर्टिकुलर आप ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए। ब्राउज़र ओपन करने के बाद वहाँ पे आपको टाइप करना है Windows eleven. सिंपली क्या टाइप करना है, Windows eleven टाइप करना है। और Windows eleven टाइप करने के बाद जो पहला ऑफिशियल वेबसाइट आएगा माइक्रोसॉफ्ट का, वो हमें वहाँ पे क्लिक करना है। डाउनलोड Windows eleven लिखा है, वो हम फर्स्ट ऑप्शन को चूज़ करेंगे। चूज़ करने के बाद यहाँ पे Windows eleven का होम पेज आता है जो कि बिल्कुल भी माइक्रोसॉफ्ट से कनेक्टेड है और जेन्युइन साइट है। ठीक है, यहाँ पे हमें नीचे आना है, स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पे before you log in being लिखा है, डाउनलोड now करके ऑप्शन लिखा है, वहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद वहाँ पे एक मीडिया क्रिएशन टूल डाउनलोड होता है जिससे आप I S O file बना सकते हैं, डी वी डी बना सकते हैं, आपके खुद के पेन ड्राइव को डायरेक्टली आप बूटेबल बना सकते हैं। इसको यहाँ पे यस करना है बिना किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के। ये प्लस पॉइंट होता है, माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से है, बिल्कुल भी फ्री है और ये एक जेन्युइन है। ठीक है, ये यस करने के बाद हमें और थोड़ा इंतज़ार करना होगा। ये एक ऑप्शन आएगा यहाँ पे, जैसे हम अभी इस वीडियो में देखने वाले हैं। यहाँ पे हमें लाइसेंस एग्रीमेंट है माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से, यहाँ पे हमें एक्सेप्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पे ये जो चेकमार्क है इसको आप अनचेक कर सकते हो और अनचेक करने के बाद हमें सिंपल नेक्स्ट कर देना है, क्योंकि हमें Windows eleven एडिशन डाउनलोड करना है बूटेबल पेन ड्राइव बनाने के लिए। और लैंग्वेज वही रखना है, यूनाइटेड स्टेट। आप कंट्री सिलेक्शन कर सकते हैं अगर आपको लैंग्वेज में और कुछ चाहिए तो।
और यू एस बी ऑप्शन है, I S O option है। फिलहाल तो मुझे यू एस बी बनाना है तो डायरेक्टली मैं यू एस बी ऑप्शन को ही चेक मार्क रहने दूंगा और नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा। जो हमारा पेन ड्राइव है उसका लोकेशन ई है, जिस तरह से आप यहाँ पे देख रहे हैं लेफ्ट में, डायरेक्ट हम फिनिश कर देंगे। हमारा इंस्टॉलेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है, जिस तरह से आप यहाँ पे देख रहे हैं। डाउनलोड होगा Windows eleven और ये तकरीबन कुछ पंद्रह से बीस मिनट का टाइम लेता है, डिपेंड आपके इंटरनेट के स्पीड के ऊपर। जैसा कि मैंने इसके पहले भी एक वीडियो सेम टॉपिक पे बना रखा है, लेकिन उसमें मैंने सिर्फ इतना बताया है कि Windows eleven को किस तरह से आप डाउनलोड कर सकते हो I S O file को, और डायरेक्टली अगर आपको बूटेबल पेन ड्राइव बनाना है बिना किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को इन्वॉल्व किए डायरेक्ट माइक्रोसॉफ्ट के साइट के थ्रू, तो आप वो भी बना सकते हैं। मीडिया क्रिएशन बनाने के लिए आपको हेल्प करता है, ठीक है। तो वो पर्टिकुलर वीडियो मैंने अलग टॉपिक पे बनाया है, लेकिन आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। और इस वीडियो में आज हम लोग यही देखने वाले हैं डायरेक्टली आप किस तरह से माइक्रोसॉफ्ट के ऑफिशियल वेबसाइट से Windows eleven को आप डाउनलोड करके अपने पेन ड्राइव में बूटेबल बना के डायरेक्ट ये जो डाउनलोड हो रहा है, अभी आप जो देख रहे हो वीडियो में, ये हमारा पेन ड्राइव के अंदर डाउनलोड हो रहा है और बिना किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के इन्वॉल्व किए ये बूटेबल पेन ड्राइव बनाएगा। और उसी बूटेबल पेन ड्राइव से आप Windows eleven कंपेटेबल जो भी आपका लैपटॉप होगा उसमें आप डायरेक्टली आप इंस्टॉल कर सकते हो, फॉर्मेट कर सकते हो, ठीक है। तो आज हम लोग इस वीडियो में यही देखने वाले हैं। तो गाइज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को स्टार्ट टू एंड ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ अपने शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, मुझे सपोर्ट करें। काफ़ी मेहनत लगती है वीडियो बनाने के लिए और ये थोड़ा सा टाइम लेगा, तब तक के लिए हमें इंतज़ार करना है। गाइज़ इंटरनेट आपका कनेक्टेड होना चाहिए, पेन ड्राइव कनेक्टेड है, पावर आपका लैपटॉप में कनेक्टेड होना चाहिए। हमारे पास ये जो लैपटॉप है इसका मॉडल नंबर है H P ProBook four forty G four model का लैपटॉप है हमारे पास, जिसमें मैं Windows eleven इंस्टॉल करने वाला हूँ। ये हमारा वेरीफाई और डाउनलोड जो लिखा हुआ है, प्रोग्रेस अभी ज़ीरो परसेंट हुआ है। ये भी थोड़ा सा टाइम लेता है, आपको डायरेक्टली बूटेबल पेन ड्राइव बनाने के लिए मीडिया क्रिएशन टूल के हेल्प से कम से कम पंद्रह मिनट का तो टाइम जाता ही जाता है। वो डिपेंड करता है आपका इंटरनेट का स्पीड, आपके सिस्टम का स्पीड, तो उस हिसाब से वो डाउनलोड होता है। मीडिया क्रिएशन टूल की हेल्प से आप बूटेबल पेन ड्राइव बना सकते हैं। पेन ड्राइव का minimum range eight G B होना चाहिए, उससे ज़्यादा रहेगा तो बहुत अच्छी बात है। जिस तरह से आप इस वीडियो में देख रहे हो, मैंने आपको पहले ही बताया है पेन ड्राइव के अंदर कोई भी डेटा नहीं होना चाहिए। गाइज़, मैंने अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर जो भी प्लेलिस्ट बना रखे हैं, प्लीज़ आप जाइए प्लेलिस्ट के अंदर बहुत सारे मैंने वीडियोस अपलोड कर रखे हैं। आप पर्टिकुलर वीडियोस को देखिए। अगर किसी भी यूज़र को किसी भी प्लेलिस्ट में जो मैंने वीडियोस अपलोड कर रखे हैं, अगर किसी को सॉफ्टवेयर क्रैक या कुछ ऐसा ज़रूरत पड़ता है जो मैंने ऑलरेडी वहाँ पे अपलोड कर रखा है, तो अगर आपको चाहिए रहेगा, आपको ज़रूरत है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करिए, मैं एक लिंक बना के आपको भेज दूंगा, सेम कमेंट पे रिप्लाई कर दूंगा, जहां से आप जाके इजीली डाउनलोड कर सकते हो और वीडियो की मदद से वीडियो देख के आप आपका जो भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, तो अगर किसी भी यूज़र को ज़रूरत हो तो वो मुझे प्लीज़ कमेंट करें, मैं कोशिश करूँगा उसको एक लिंक बना के दे दूँगा जहाँ से वो आसानी के साथ जाके आराम से डाउनलोड करके और वीडियो देख के अपना जो भी उसका प्रॉब्लम है वो सॉल्व कर सकता है। गाइज़, अगर आपने एक बार वीडियो को स्टार्ट टू एंड देख लिया तो सेम टॉपिक पे मैं उम्मीद करता हूं कि आपको किसी और का वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, एक ही वीडियो आपके लिए बस हो जाएगा। इसी में आपको Windows eleven किस तरह से कंपेटेबल, यानी कि जो उससे मैच करता हुआ लैपटॉप रहेगा उसके रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप आसानी के साथ वहाँ से इस वीडियो को देख के आप इंस्टॉल कर सकते हैं। इसके बाद में जो वीडियो अपलोड करूंगा उसमें जिस लैपटॉप में आपका Windows eleven का रिक्वायरमेंट कंपेटेबल नहीं होता है, आप उसमें अगर इंस्टॉल करना चाहोगे तो कैसे इंस्टॉल करना है, मैं उस टॉपिक पे भी एक और वीडियो बना के अपलोड करने वाला हूं, लेकिन वो थोड़ा सा टाइम ले रहा है। उस पर भी मैं एक वीडियो अपलोड करूंगा जिस किसी भी यूज़र के पास कंपेटेबल लैपटॉप नहीं है। फॉर एग्जांपल मेरे पास ए एम डी प्रोसेसर का लैपटॉप है, टू जी बी रैम है और Windows eleven के जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं अभी फ़िलहाल के लिए वो उसमें बिल्कुल भी मैच नहीं करता है। अनसपोर्टेड सी पी यू के ऊपर आप किस तरह से अपलोड कर सकते हो, इंस्टॉल कर सकते हो Windows eleven, तो मैं उस टॉपिक पे भी एक वीडियो बनाने वाला हूँ, जल्द से जल्द वो भी मैं बना के अपलोड कर दूंगा। तो आपके लिए दोनों ऑप्शंस रहेगा, कंपेटेबल लैपटॉप को जिस तरह से आप देख रहे हो इस वीडियो में मैं कंपेटेबल वाले लैपटॉप के लिए बना रहा हूँ, और जो मैं दूसरा बनाऊंगा उसमें इनकम्पेटेबल वाले लैपटॉप के लिए या सी पी यू के लिए बनाऊंगा, जहां पे आप Windows eleven आसानी से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हो। और मेरे पास I S O रहेगा, जिस किसी भी यूज़र को चाहिए रहेगा वो मेरे से वो I S O ले सकता है इनकम्पेटेबल वाले सी पी यू पे आसानी के साथ, वो खुद ट्राई करके इंस्टॉल कर सकता है। ठीक है, तो दोस्तों आप लोगों से सिर्फ रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को देखें, वीडियो अच्छा लगे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अपने चैनल को यानी कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सपोर्ट करें मुझे। वीडियो कम से कम आधा घंटे का बनने वाला है। अगर आपको लगता है सेम प्रोसेस जहाँ से रिपीट हो रहा है आप इसको भगा के देख सकते हैं। मैं इसमें कोई भी ऐसे पॉइंट्स को कट नहीं कर रहा हूँ जिससे आपको समझ में ना आए। मैं स्टार्ट टू एंड हर एक पॉइंट को रख रहा हूँ जिससे आपको भी समझ में आए और मुझे भी बताते हुए आपको खुशी हो कि आपको वो चीज़ें अच्छे तरीके से आप तक मैं पहुँचा सक रहा हूँ। गाइस आप देख सकते हैं हमारा U S B flash drive ready हो चुका है। मुझे मैसेज भी आ गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस वीडियो में। सिंपल इसको फिनिश पे क्लिक करेंगे, ये थोड़ा सा और टाइम लेगा क्लीनिंग के लिए। उसके बाद मैं पेन ड्राइव को लगा रहने दूंगा सेम लैपटॉप के अंदर और लैपटॉप को सिर्फ रीस्टार्ट करूंगा। रीस्टार्ट करने के बाद जो भी आपके लैपटॉप का बायोस का की होगा आ, उस की के हिसाब से आप बायोस यानी कि बूट मेन्यू में जा सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे this P C के अंदर अभी ये जो हमारा करंट लैपटॉप है इसके अंदर का ऑपरेटिंग सिस्टम ये विंडोज़ टेन है। और देख सकते हैं आप जो मैंने अभी पेन ड्राइव ऑनलाइन बनाया है आप लोगों को इस वीडियो में दिख रहा होगा, और वो डायरेक्ट टू डायरेक्ट यहाँ पे सेटअप आ गया है पेन ड्राइव के अंदर। और पेन ड्राइव हमारा कनेक्टेड है, लैन हमारा कनेक्टेड है, पावर कनेक्टेड है। लैन को हम बाद में निकालेंगे, अभी हमने नहीं निकाला है क्योंकि हम डायरेक्टली इंस्टॉल कर रहे थे इसलिए हमने नहीं निकाला है। इसको एक बार हम रीस्टार्ट कर लेते हैं। रीस्टार्ट करने के बाद हमारे पास जो लैपटॉप का मॉडल नंबर है H P ProBook four forty G four model number का, इसका बायोस का की है एफ नाइन, जो हमें बूट मेन्यू में लेके जाता है। वहाँ पे हमें पर्टिकुलर जो हमारा पेन ड्राइव रहेगा उसको हमें सेलेक्ट करना होगा, ठीक है।
डायरेक्टली एफ नाइन को प्रेस करना है हमें, या जो भी आपका सिस्टम का बूट डिवाइस का ऑप्शन होगा, की होगा, उसको आपको प्रेस करना है। डायरेक्ट आपको बायोस मेन्यू में लेके जाएगा, बूट मेन्यू में लेके जाएगा, जिस तरह से आप यहाँ पे देख रहे हो। यहाँ पे हमारा जो पेन ड्राइव वो सेकंड वाला ऑप्शन है, scan disk U E F I करके लिख के दिख रहा है क्रूजर ब्लेड का, उसको हमें सेलेक्ट करना है। और सेलेक्ट करने के बाद वो ऑटोमेटिक आगे Windows eleven का प्रोसेस कंप्लीट करेगा, स्टार्ट करेगा। वहाँ से हमें और कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ हमें जो ऑप्शंस वो पूछेगा वहाँ पे हमें वो सिलेक्शन करना है। नॉर्मल जिस तरह से आप विंडोज़ टेन को इंस्टॉल करते हैं सेम वही से ही करना है, उसमें और कोई बड़ा चेंजेस नहीं है। आप देख सकते हैं यहाँ पे। और लैंग्वेज आपको सिलेक्शन करना है और फॉर्मेट सिलेक्शन करना है, जो भी आप कंट्री सेलेक्ट करना चाहोगे सेलेक्ट कर सकते हो। लैंग्वेज आपको इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट मैंने रखा है। यहाँ पे मैं कंट्री सेलेक्ट कर लेता हूँ, कंट्री के अंदर का जो फॉर्मेट डेट और टाइम का है वो मैं सिलेक्शन कर लेता हूँ, नहीं तो हमें बाद में जाके अंदर से सेलेक्ट सिलेक्शन करना होगा, सेटिंग करना होगा। उसके पहले ही मैं यहाँ पे सिलेक्शन ले लेता हूँ। जो भी हमारी कंट्री हमारी कंट्री इंडिया है, इंडिया का जो भी टाइमिंग है वो मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। चलो मैंने यहाँ पे ऑप्शन ले लिया उर्दू इंडिया का, ठीक है। और मैं इसको नेक्स्ट कर दूंगा। यहाँ पे आपके हिसाब से आप जो भी टाइमिंग रखना चाहते हो यूनाइटेड स्टेट का, जो भी पर्टिकुलर कंट्री के हिसाब से आप वहाँ पे सिलेक्शन कर सकते हो। इसको इंस्टॉल now पे क्लिक कर देना है, थोड़ी देर के लिए इंतज़ार करना है। और फिर नॉर्मल ये विंडोज़ टेन के तरह ही है, बिल्कुल जिस तरह से आप विंडोज़ टेन को इंस्टॉल करते हुए आए हैं उसी तरह से ये Windows eleven है। बस ये एक नया फीचर है, इसमें थोड़े से नए एडवांटेज दिए हुए हैं, नए एप्लीकेशंस के इसके टोटल लुक है। आपको यहाँ पे चेक मार्क करना है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। ये Windows eleven का लाइसेंस एग्रीमेंट है।
यहाँ पे हमें सेकंड ऑप्शन को चूज़ करना है कस्टमाइज़। यहाँ पे हमारे पास पार्टीशन जो देख से देख रहे हैं आप one ninety four G B का जो हमारा सी ड्राइव है उसको हम फॉर्मेट कर लेंगे। डिलीट कर लिए, डिलीट करने के बाद फॉर्मेट कर लेते हैं। फिर सेम पार्टीशन को सेलेक्ट करके हम नेक्स्ट करने वाले हैं, क्योंकि हमें सी ड्राइव को दो सौ जी बी रखना है, डी ड्राइव हमारा जो भी है सात सौ आठ सौ जी बी वो हमें सेम रखना है। इसको हम नेक्स्ट न्यू कर लेंगे, अप्लाई कर लेंगे। जो हमारा वन नाइन्टी फोर यानी कि दो सौ जी बी का सी पार्टीशन है हम वही रखने वाले हैं। नेक्स्ट कर देना है और ये थोड़े टाइम के लिए हंड्रेड परसेंट कंप्लीट करेगा, तब तक के लिए हमें इंतज़ार करना है गाइज। और कुछ इसमें बड़ी बात नहीं है, आपको भी इंस्टॉलेशन काफ़ी ईजी है। अगर आपने एक बार वीडियो को ध्यान से देख लिया तो I hope, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको नेक्स्ट वीडियो किसी और सेम टॉपिक के लिए जाके देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
ये अभी थोड़ी देर में रीस्टार्ट हो जाएगा दस सेकंड के अंदर में। अब यहाँ पे मैं लैन केबल को निकाल दे रहा हूँ, अनप्लग कर दे रहा हूँ, पावर को लगे रहने देता हूँ और लैन केबल को निकाल दिया हमने यहाँ पे। और पेन ड्राइव को भी लगा रहने ही देना है अभी, आप निकाल सकते हो लेकिन लगे रहेगा तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है।
ये विंडोज़ के कुछ बेसिक सेटिंग्स होते हैं जो माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से होता है। विंडोज़ खुद ब खुद इसको कंप्लीट करता है, इसमें हमें कुछ भी करने का मौका भी नहीं है और हम कुछ कर भी नहीं पाएंगे। सिर्फ इसको ऑन रखना है हमें कंप्यूटर को या लैपटॉप को, ये ऑटोमेटिक कंप्लीट करेगा। जो अभी हमने पेन ड्राइव के थ्रू बूट किया है वो सी ड्राइव से ही ये कंप्लीट आगे का प्रोसेस करता है। अगर आप पेन ड्राइव को निकाल भी दोगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर लगा है तो भी उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये हंड्रेड परसेंट कंप्लीट करेगा। फिर से ये रीस्टार्ट होगा। एक बार रीस्टार्ट होने के बाद अब जो प्रोसेस स्टार्ट होगा वो डायरेक्टली विंडोज़ का होगा और उसमें हमें थोड़ा सा इंतज़ार करना होगा। फाइनली हमारा Windows eleven लोड हो चुका है हमारे H P ProBook four forty G four model number के लैपटॉप में। बिल्कुल भी ये जेन्युइन है, लाइसेंस है, क्योंकि ये जो मॉडल नंबर का लैपटॉप है इसके अंदर जो विंडोज़ टेन है वो भी लाइसेंस है और जो ये Windows eleven इंस्टॉल हो रहा है ये भी लाइसेंस है, क्योंकि वो ऑटो अपग्रेड भी होता है। विंडोज़ टेन जब आप अपडेट करते हो तो वो अपग्रेड भी होता है। और मैंने इसके पहले वीडियोस में भी जो मैंने अपलोड किया है उसमें मैंने किस तरह से विंडोज़ टेन को Windows eleven में फ्री में अपग्रेड कर सकते हो उस टॉपिक पे भी मैंने बात किया है। वीडियोस भी ऑलरेडी अपलोड किया है, अगर आपको देखना है तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाके Windows eleven वाले फोल्डर में जाके देखेंगे तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा। Windows ten licence Windows ten को Windows eleven में किस तरह से फ्री में अपग्रेड किया है मैंने दिखाया हुआ है ऑलरेडी अपग्रेड करके। फाइनली आप देख सकते हैं Windows eleven का लोगो आ चुका है और इसमें कुछ ऑप्शंस पूछेंगे, उस हिसाब से आपको काम करना है। यहाँ पे आपको कंट्री सिलेक्शन लेनी है, मैंने यहाँ पे इंडिया लेना है। फ़िलहाल मैं इंडिया से हूँ तो मैं इंडिया सिलेक्शन करूँगा। यहाँ पे यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट करके यस कर देना है। और यहाँ पे आपको कीबोर्ड का लैंग्वेज सिलेक्शन करना है, इंग्लिश इंडिया रखना है, इंग्लिश इंडिया रख के यस करना है और इसको स्किप कर देना है। लेआउट का हमें नहीं चाहिए, हमारे पास कीपैड है। और वाईफाई का ऑप्शन है, वाईफाई अभी आपको यहाँ पे कनेक्ट नहीं करना है गाइस, तो I don't have कर दीजिए और इसको limited connect continue with limited setup कर लीजिए।
यहाँ पे आपका नाम डाल सकते हो डिवाइस का, या आपका आपके कंपनी का नाम डाल सकते हो। मैं यहाँ पे मेरे चैनल का नाम डाल रहा हूँ, जैसे आपको पता ही है अपने और हमारे चैनल का नाम है Grow Your Knowledge. इसको हमें नेक्स्ट कर देना है। पासवर्ड हमें नहीं करना है अभी के लिए, पासवर्ड हम बाद में भी कर सकते हैं, इसको हमें अभी पासवर्ड नहीं डालना है। नेक्स्ट कर देंगे। इसको हमें नेक्स्ट करना है, फिर से नेक्स्ट करना है, अगेन एक्सेप्ट पे क्लिक करना है और ये थोड़ा सा टाइम लेगा। इसके बाद हमारा Windows eleven सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है गाइस, देख सकते हो आप इस वीडियो में।
गाइस आप देख सकते हैं Windows eleven का होम पेज आ गया है। यहाँ पे हमारा फाइनली Windows eleven install हो चुका है हमारे H P ProBook four forty G four model number के लैपटॉप में। पहले विंडोज़ टेन था, अब ये Windows eleven इंस्टॉल हो चुका है। जिस जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैंने पहले उसको फॉर्मेट किया, विंडोज़ टेन को फॉर्मेट करके इंस्टॉल किया उसी सेम पेन ड्राइव से जिसको मैंने अभी बूटेबल बनाया है माइक्रोसॉफ्ट के ऑफिशियल वेबसाइट से जाके। ठीक है, अब मैं इसके डेस्कटॉप के ऊपर आइकन्स को ला के रख लेता हूँ। राइट क्लिक किया, प्रॉपर्टीज़ में गया, थीम्स में गया, पर्सनलाइज में जाने के बाद थीम्स में गया। यहाँ पे इसके जो भी आइकन्स है डेस्कटॉप आइकन सेटिंग्स पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो भी आपको डेस्कटॉप पे आइकन चाहिए उस पर चेक मार्क करिए, अप्लाई ओके कर दीजिए। अप्लाई ओके करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे डेस्कटॉप के ऊपर स्क्रीन पे आ गया है होम पेज पे जो भी हमने वहाँ पे सिलेक्शन किया है, user name, this P C, network, recycle, control panel और माइक्रोसॉफ्ट एज। राइट क्लिक करके this PC पे प्रॉपर्टीज़ पे जाएंगे, वहाँ पे आप देख सकते हैं H P ProBook four forty G four का मॉडल नंबर है मेरा, डिवाइस नेम ये है, प्रोसेसर मेरा I five seven generation, RAM है फोर जी बी और आज का करंट डेट भी दिखा रहा है। विंडोज़ इलेवन प्रोफेशनल वर्जन है ट्वेंटी वन एच टू, आज का डेट है, ओ एस का बिल्ड भी है। ठीक है, तो फाइनली हमने जो भी कोशिश की, जो भी आज हमने ट्राई किया वो हमारा सक्सेसफुल रहा। तो गाइज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और सपोर्ट करें। ठीक है, ये अपना चैनल का नाम है grow your knowledge. Thank you so much.